स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aditya motoride में और आज हम बात करेंगे आठ upcoming bikes के बारे में जो कि कुछ ही टाइम में भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। और आज की इस वीडियो में आपको उनकी प्राइसिंग का भी पता लग जाएगा, इसलिए आप वीडियो को एंड तक देखिए। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है यामाहा XSR 155। ये भी एक ऐसी बाइक है जिसका भारत में लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। नेकेड कैटेगरी में ये बाइक आती है जिसकी प्राइसिंग रहेगी one lakh seventy five thousand rupees. Bike का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, क्लासी सी लगती है ये बाइक देखने में और आपको जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी के मिल जाते हैं। बाइक में आपको मिलता है 155 सीसी का single cylinder liquid cooled BS6 engine, जिसमें आपको 19.3 bhp की पावर और 14.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाने वाले हैं। बाइक में आपको डिजिटल मीटर मिलेगा, जो हैंडल बार है वो यहाँ पर आपको अपराइट मिलता है, तो आप गाड़ी को तनकर चलाओगे तो किसी भी तरह का बैक पेन आपको यहाँ पर नहीं आने वाला है। Dual disc brake with single channel ABS आपको इसमें ऑफर किया जाएगा। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे, पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। देखा जाए तो नियो रेट्रो बाइक के अंदर ये बाइक आती है। तो ओवरऑल एक बहुत ही ज़बरदस्त बाइक यामाहा कंपनी आपके लिए लेकर आने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो जनवरी 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर टू पर आती है होंडा CB one twenty five R। इस बाइक का लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। थोड़ी बहुत रेट्रो और थोड़ी बहुत नेकेड स्ट्रीट फाइटर जैसा लुक ये बाइक प्रोड्यूस करती है, जो कि देखने में काफ़ी शानदार लगती है। एक लाख दस हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। जो बाइक के इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो वर्किंग है, जो परफॉर्मेंस है वो भी यहाँ पर आपको ए वन क्वालिटी की मिल जाती है। बाइक का जो सिटिंग पॉस्चर है वो भी यहाँ पर अपराइट है, तो चलाने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप दो लोग आराम से इसकी सीट पर कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे। बाइक में आपको मिलता है 124 सीसी का single cylinder oil cooled BS6 compliant engine, जिसमें आपको 14.7 bhp की पावर और 11.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाते हैं। बाइक में आपको डुअल एबीएस मिल जाता है, ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको यहाँ पर मिलेगा। फॉरेन कंट्री में ये बाइक चलती है तो उसमें आपको यूएसडी फ्रंट फोक सस्पेंशन मिलते हैं, लेकिन जब ये बाइक INDIA में आएगी थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग की जाएगी और आपको फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। तो ओवरऑल प्राइस के हिसाब से बहुत ही शानदार फीचर्स और बहुत ही बढ़िया लुक्स यहाँ पर होंडा की CB one twenty five R आपको यहाँ पर दे देती है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो नवंबर एंड या फिर दिसंबर स्टार्टिंग तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी। नंबर थ्री पर आती है यामाहा फेजर 150। ये एक एंट्री लेवल की 150 सीसी की कम्यूटर सेगमेंट की बाइक रहेगी, जिसका जो दाम है वो भी यहाँ पर आपको कम मिलेगा। तो जिनका बजट कम है और कम बजट में जिनको एक बड़ी सीसी की बाइक चाहिए तो वो यामाहा फेजर 150 के लिए रुक सकते हैं। बाइक की कीमत रहेगी एक लाख दस हज़ार रुपये और जो बाइक का लुक्स है वो भी यहाँ पर आपको डिसेंट सा ही मिलता है। टैंक पर जो काउल है वो बाइक को थोड़ा बहुत स्पोर्टी लुक देने में मदद करता है। जो इसके इलेक्ट्रिकल्स उनकी जो विजिबिलिटी, जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको ए वन क्वालिटी की मिल जाती है। बाइक में आपको मिलता है वन सीसी का single cylinder air cooled engine, जिसमें आपको 14 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। बाइक में आपको एनालॉग और डिजिटल का मीटर मिलता है, टेलीस्कोपिक फ्रंट सस्पेंशन मिलता है और पीछे आपको डुअल शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलता है। यूबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी आपको यहाँ पर मिल जाती है सेफ्टी के लिए, फ्रंट डिस्क ब्रेक मिलेगा और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं। तो ओवरऑल प्राइस के हिसाब से आपको ठीक ठाक फीचर्स और बढ़िया ही लुक्स ये बाइक ऑफर कर देती है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 में ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर फोर पर आती है होंडा सी एल टू फिफ्टी। ये दरअसल एक स्क्रैम्बलर बाइक है, तो जिनको एक अच्छी स्क्रैम्बलर बाइक चाहिए राइड के लिए, अपने लॉन्ग टूर के लिए, तो वो इस बाइक के लिए थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। दो लाख रुपए से बाइक चालू होगी, इसका जो शुरुआती कीमत है वो दो लाख रुपए ही होने वाला है। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, देखने में बाइक बहुत ही डिसेंट और एक अच्छा ही लुक्स देती है। और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं, जो सिटिंग पॉस्चर है, वो भी यहाँ पर आपको ठीक ठाक मिल जाता है। बाइक में आपको मिलता है 249 सीसी का single cylinder liquid cooled B S six compliant engine, जिसमें आपको 28 bhp की पावर और 20 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और यहाँ पर आपको नंबर ऑफ गियर्स इस बाइक में छः मिल जाते हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाता है, फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। Dual disc brake with dual channel ABS आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा और जो ओवरऑल लुक्स है, जो फीचर्स है, वो भी यहाँ पर आपको प्राइस के हिसाब से इस बाइक में बहुत ही ज़बरदस्त मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो नवंबर 2023 तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी। नंबर फाइव पर आती है सुजुकी G S X one twenty five. ये एक फुली फेड स्पोर्ट्स बाइक है, तो जिसको कम प्राइस में कम सीसी की फुली फेड बाइक चाहिए तो वो सुजुकी की इस बाइक के लिए वेट कर सकता है। एक लाख पचास हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, फुल फेड में आपको मिलती है। ओवरऑल बहुत ही शानदार स्टाइलिंग आपको ये ऑफर करती है और इसमें जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको टॉप क्वालिटी के मिल जाते हैं, तो उनको लेकर कोई भी कंप्लेन आपको नहीं आएगी। बाइक में आपको मिलता है 125 सीसी का single cylinder air cooled B S six compliant engine, जिसमें आपको 14.3 bhp की पावर और 12.3 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाएंगे। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, dual disc brake with dual channel ABS आपको इसमें ऑफर किए जाएंगे। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। बाइक में आपको स्प्लिट सीट मिलती है और थोड़ा बहुत जो उसका राइडिंग पॉस्चर है वो भी अपराइट है, तो किसी भी तरह का बैक पेन आपको फील नहीं होगा और जो ओवरऑल लुक्स है वो भी यहाँ पर आपको शानदार मिल ही जाता है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो जनवरी 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है कावासाकी निंजा 250। इस बाइक ब्रांड की या फिर इस बाइक की INDIA में बहुत फैन फॉलोइंग है और लोग इस बाइक का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि इस बाइक का जो 250 सीसी का इंजन है ना, वो आपको इतनी पावर दे देता है जितनी आपको KTM की 390 में देखने को मिलती है, मतलब उसके लगभग में ही आपको मिल जाती है। तो बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। दो लाख अस्सी हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको टॉप क्वालिटी के इस बाइक में मिल जाते हैं। बाइक में आपको मिलता है 249 सीसी का single cylinder liquid cooled F I B S six compliant engine, जिसमें आपको 39 bhp की पावर और 25.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। तो काफ़ी पावरफुल इंजन आपको 250 सीसी में इस बाइक में मिल जाता है। फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको यहाँ पर मिलता है। डुअल चैनल एबीएस ऑफर कर दिया जाता है, डुअल डिस्क। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलने वाला है और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। फ्रंट में आपको मिलता है 110 सेक्शन 70 का 17 इंचेस का व्हील और पीछे आपको मिलता है 150 सेक्शन 60 का 17 इंचेस का व्हील। तो ओवरऑल बहुत ही बढ़िया स्पेक्स आपको इस बाइक में मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो दिसंबर एंड या फिर जनवरी स्टार्टिंग में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है कीवे आर के एफ वन ट्वेंटी फाइव। ये एक लो सीसी की नेकेड स्ट्रीट फाइटर बाइक रहेगी जिसकी प्राइसिंग चालू होगी एक लाख चालीस हज़ार रुपये से। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शार्प और एजी है, देखने में बाइक बहुत ही शानदार लगती है और उसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको प्रीमियम और ऑसम क्वालिटी के मिल जाते हैं। बाइक में आपको मिलता है वन ट्वेंटी फाइव सीसी का single cylinder liquid cooled engine जिसमें आपको पंद्रह बी एच पी की पावर और तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाता है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा, यहाँ पर कॉस्ट कटिंग की जाएगी, यूएसडी सस्पेंशन आपको नहीं मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। सिंगल चैनल एबीएस और डुअल डिस्क ब्रेक आपको इस बाइक में मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो नवंबर तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर एट पर आती है यामाहा एक्सएसआर 125। ये जो बाइक है ये यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। नियो रेट्रो कैटेगरी में ये बाइक आती है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी one lakh thirty five thousand rupees से और इसका जो लुक्स है वो भी बहुत ही शानदार है और इसके जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो वर्किंग है, जो परफॉर्मेंस है वो भी यहाँ पर आपको ए वन क्वालिटी की मिल जाती है। तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी कंप्लेन आपको यहाँ पर नहीं आने वाली है। बाइक में आपको मिलता है वन ट्वेंटी फोर सीसी का oil cooled single cylinder B S six compliant engine जिसमें आपको पंद्रह बी एच पी की पावर और फोर्टीन पॉइंट फाइव न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिल जाता है। बाइक का जो पोजीशन है वो अपराइट है, तो किसी भी तरह का बैक पेन आपको नहीं होगा। आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। Dual disc with single channel ABS safety के लिए फ्रंट टेलीस्कोप सस्पेंशन आपको मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो नवंबर 2023 तक ये बाइक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि इन आठ BIKES में से कौन सी गाड़ी आपको सबसे ज़्यादा यहाँ पर पसंद आई है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.